Hello friends, welcome to English with Rahul sir अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन जरूर दबाए Hello दोस्तो, मैं Rahul सिंग, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल English with Rahul sir में यहाँ दोस्तो, आज कल उरा विश्वयक by अरा हुआ है, सहमा हुआ है, एक बात को लेकर वो है, रश्या और यूकरेन की लड़ाई से जिहां दोस्तों दुनिया के सारे देशों को लग रहा है कहीं ये तीसरे विश्वयूत की आहर तो नहीं क्योंकि रशिया और यूकरियन की लड़ाई अपने आप में बहुत भयावा इस्तती पैदा कर चुकी है क्या है इसके पीछे के रीजन का है इसके पीछे के कारण आएए जानते हैं 1999 में नेटू रास्ट्रो का एक संगटन था वरतमान में इसके संक्या 30 है नेटू जो संगटन बना जिसका फुल फॉर्म होती है नौर्थ एटलैंसिक ट्रेटी अर्गनाजेशन तो इस संगटन में कुल बारत देश थे और जिसका हेड़कॉर्टर था जिसका मुख्याले जो था वो था बेल्जियम में उक्रेण जो है वो चाहता था कि वो भी नेटू का सदश्य बने और रस्या नहीं चाहता था कि वो यूक्रेण नेटू का सदश्य बने इसलिए 2014 के बाद रस्या और युक्रेन के बीच में conflict होने लग गया एक संगफ होने लग गया और उसके बाद में तनाव की स्थित्पन होगी अब आज स्थित्थी ये है कि रस्या युक्रेन पर हमला कर चुका है और इस invasion में वो चाहता है कि युक्रेन पर हमला करके उसके उपर राज किया जाए तो क्यों ऐसा कर रहा है इसके पीछे के क्या है काराण हम जानेंगे लेकिन आज इस वीडियो में हम बात करेंगे युद्ध से जूड़े हुए कुछ important words जिनको English में क्या कहते हैं अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे युट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का ये वीडियो जिसमें हम सीखेंगे युद्ध से जोड़े हुए कुछ important words so war related words कौन कौन से हैं चलिए शुरू करते हैं पहला word है युद्ध युद्ध को English में कहा जाता है war युद्ध को दोस्तों war भी कहा जाता है लेकिन इसके अलावा एक और word है battle battle का मतलब भी युद्ध ही होता है दोस्तों तो battle भी कहा जा सकता है या फिर इसे ही war कहा जा सकता है युद्ध को दोस्तों तो आज का जो हमारे topic है war related words next word है परमानु युद्ध यान कि nuclear war यहाँ परमानु का मतलब nuclear हो गया दोस्तों और nuclear war means परमानु युद्ध इसके बाद बात करता है ग्रह युद्ध यान कि किसी भी दो राज्यों के बीच में दो जिल्लों के बीच में ऐसा को युद्ध होता है जो देश के अंदर ही हो ऐसे युद्ध को ग्रह युद्ध कहा जाता है यान कि civil war इसको इंगलिश में कहते है civil war बात करते हैं एक लिए वर्ड की वह है आक्रमन तो आक्रमन को हमला करना आक्रमन करना इसको अटेक तो कहते ही है लेकिन साथ में अगर बड़े इस्तर पर हो युद हो तो उसके इन्वेड कहा जाता है या फिर इसको इन्वेशन भी कहा जाता है तो यहां पर आक्रमन को कहा ज करना तब कहा जाता है deploy और तैनाती को कहा जाता है deployment तो सेनात तैनात करना मतब deployment और तैनात करनात को कहा जाता है deployment चलिए आगे बढ़ते हैं next word पर आते हैं हम YouTube से जुड़ा हुआ अगला word हवाई लड़ाई यानि कि दो फाइटर जैट के लड़ाई होती ही हवाई में लड़ाई होती उनको इंग्लिश में डॉग फाइट कहा जाता है दोस्तों यह बहुत इंपोर्टन वर्ड है डॉग फाइट कहा जाता है अगर हवाई लड़ाई हो तो नेक्स्ट वड़ हावाई हमला जैसे भारत ने पाकिस्तान पर किया था हावाई हमला किया था इसको कहा जाएगा एर स्ट्राइक यानि कि हावा में हमला करना इसको एर स्ट्राइक कहा जाएगा हावाई जैड के द्वारा यह जो है हमला किया जाता है next word है घात लगा कर हमला करना याने कि धोके से हमला करना इसको कहा जाता है ambush और ये भी एक युद्व की कला होती है दोस्तो इसलिए इसको ambush कहा जाता है next आगे बढ़ते हैं हम next word की बात करते हैं दोस्तो अगला जो word हमारे सामने वो है दुश्मन दुश्मन को इंग्लिश में कहा जाता है enemy या food उसके बाद अगर हम बात करते हैं दोस्तो तो अगला word हमारे सामने है दुश्मनी दुश्मनी को hostility भी कहा जाता है और hostile मतलब भी जो तो दुश्मन होता है hostile जो दुश्मन होता है और दुश्मनी hostility अगला वर्ड हमारे सामने है संकट यानिकी क्रैसिस अगर वो संकट किसी वित्रह का हो जपता है चाहे वो आर्थिक संकट हो चाहे वो एकॉनोमिस संकट हो किसी वित्रह का संकट हो तो उसको क्रैसिस कहा जाता है युद्ध विराम यानकि Seize Fire अगर दो देशों के बीच में युद्ध हो रहा है और उसको वही बीच में जिस इस तर पर रोका जाता है, उसे कहा जाता है Seize Fire बात करते हैं गोला बार के गोला बार के इंगलिष में कहा जाता है Bombardment इसको इंग्लिश में कहते हैं दोस्तो बंबार्टमेंट बात करते हैं अगले युद्ध घोशना जब भी युद्ध डिकलार किया जाता है घोशित किया जाता है इसको इंग्लिश में कहा जाता है डिकलार वार क्या कहते हैं दोस्तो डिकलार वार बात करते हैं गले वर्ड की वो है बम गिराना जब भी किसी एक देश के दौर जब से भी रश्या और यूक्रीन का यूद चल रहा है और इस पर बम गिराये जा रहे हैं उसको कहा जाता है बॉंब अगला जो वर्ड हमारे सामने है शीत यूद इसी कहा जाता है इसका इंगलिश में कहता है क्लिशेड अगला जो वर्ड हमारे सामने है वह कबजा करना जब भी हम किसी एक देश दूसरा बड़ा देश चोटे नेक्न पर कबजा कर लेता है उसको केप्चर किया जाता है या फिर किसी एक पहाड़ी को käytt़ किया जाता है तो उससे भी capture कहा जाता है इंग्लिश में हिंदी में कहते हैं कमजा करना अगला वर्ड है निहत्ता करना अगले वाले जो शत्रू हैं जिस पर हम हमला कर रहे हैं अगले वाले जो शत्रू हैं जिस पर हमला कर रहे हैं अगला वर्ड हमारे सामने हैं थलसेना आर्मी जो थलसेना वो होती है जो जमीन पर करके दुशमन का आमना सामना करती हैं दुश्मनसे लड़ती है और इंगलिश के i और इंग्लीश में कहते है इसको निवी तो गण कहते हैं धोस्तों आप सबी को पता हैं वेपन का यहांट है नि 이 ऑन कि और गand plays यान वली जाने कहा सकता है जो जो बहुत ही महतुपन कारी करता है इसको बारुद कर जाता है अगला वड़ हमारे सामने रहेगा कार्टूस इसको इंग्लिश में कहता है कार्टूस का मतलब का एक पार्ट है दोस्तों यृददध-पोथ यृदध-पोथ का मतलब होता है wanna worship यृदध-पोथ कह सकते है gor起 जाएं- जयाती है जो यृदध के रूप में काम में लिए जाते हैं जो जाहाज विकर्णवर लिए जाते हैं उइसको इंगलिश में यृदध-पोथ ऑचेते हैं पंडूभी क्या कहेंगे दोस्तों nuclear पंडूभी आगे बढ़ते हैं बात करते हैं लड़ा को विमान की तो जो विमान लड़ाई के लिए काम में लिया जाते हैं इन्हीं कहा जाता हैं aircraft या fight plane या इसको कहते हैं fighter plane आगे बढ़ते हैं अगला word है धमाका या sport यानि कि explosion या explode बहुत बड़े इस तरवर धमाका किया जाता है दोस्तों तो उसे explosion कहा जाता है या फिर इसको explode भी कहा जाता है आगे बढ़ते है next word की गोला बारुत को कहा जाता है ammunition गोला बारुत जो भी यूद में काम में आयते हैं काम में यूद में लिया जाता है इनको ammunition कहा जाता है बात करते हैं अगले वर्ड की तो वह है तो जो तोप यूज में लिया जाता है उस तोप को English में कहा जाता है तोप गोले को इंगलिश में जो कहा जाता है तोप गोले के अगले वर्ड की अगला वर्ड हमारे सामने हद गोला यानि कि ऐसा बं जो हाथ में लेकर यूज गया जाता है इसको कहा जाता है हैं इसको कहा जाता है हैं इसको कहा जाता है हैं इसको हाथ में लेकर पैका जाता है कही बार हमने फिल्मों में भी देखा होगा इसको हथ गोला हिदी में कहते हैं और इंग्लेश में इसको कहते हैं है प्रण ने बात करते हैं अगले वर्ड की और वो है भगदड जब भी बहुत सारे एक बड़े स्तर पर भगदर मत जाती है बहुत सारे लोगों की फीड होती है और इसी कारण से एक फीड कंप्रोल से बाहर हो जा दिया तो एक बुष्ट्रे के तरफ भागने लग जाते हैं इ बस्त्र रखे जाते हैं, उसको Arsenal कहा जाता है, इंग्लिष में और हिंदी में कहते हैं इसको सस्त्रागार. अगले वर्ड की तरफ हम बढ़ते हैं, वो है गोलियों की बोचार, जब continue गोलियों की बोचार की जाते हैं, तो इसको Wally कहा जाता है, वाली ये जीदु में कामे लिया जाता है गोलियों की जगादार बारिश होती है तब इसका प्रियोग किया जाता है दोस्तों अगले जो शबन है आतमर्ग्रपन करना जब कोई मझबूत सियना किसी कमज़ोर पर हमला करते हैं उसको हरा देती है तो फिर वो हार मानकर आतमर्पन करते हैं उसको एंगलिश में को डिफीट कहते हैं और हारना को लूज तो यहां से जो वर्ड है डिफीट यानि हराना भी हो सकता है पराजय गरूप में इसको लिया जा सकता है दोस्तों तो अच्छी कि यह आज हमने सीखा यूद्ध से जोड़े वे कुछ और कुछ इंपोर्टन वर्ड्स उमीद करता हू वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज आगे सागे सेर कीजिए कॉमेंट कीजिए और हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू सो मच